दयालु सामरी के कथा एक दिन मुसा की बेवस्था का सिखावे वाला आदमी ईसु के नेरे आओ वा सबन का या दिखाओ चाहत तेकी ईसु गलत तरीका से सिख्छा देत यही खातिर वा कहिस ए गुरू सदा काल का जीवन पावे के खातिर मैं का कर इसु ने उत्तर दिने सु मुसा के बेवस्था जो उन परमेसु ने दिन तै वहिमा का लिखो है वा आदमी कहिस वहिमा ऐसा कहोगा है की अपने परमेसुर से अपने सारे मन, प्राण, सामर्थ और ग्यान से प्रेम कर और अपने परोसी से अपनी तरह प्रेम कर यही उन उत्तर दिने सु तै ठीक कही रहो हा अगर तै ऐसा करस तो तोहिं का सदा काल का जीवन में जै लेकिन बेवस्था का सिखावे वाला आदमी लोगन का या देखाव चाहत तै की वह के जीवन जीएं का तरही का ठीक यह एक हतिर वा ईसु से पूछिस ठीक है तो मोर परोसी कौन है एसु ने वा बेवस्था के सिखावे वाले आदमी का एक कहानी सुना के उत्तर देने से एक यहुदी आदमी रहा है जो उनी एक सडक से हुई कै एरुसलेम नगर से एरिहों नगर का यात्रा कर रहोते है लेकिन कुछ डाकों ने वह का दिखे और वह पर हमला कर देनें वह का सबे कुछ ले लिनें और वह का मारें पीटें तथा अधमरा छोण के चलेगे वह के तुरतें बाद एक यहुदी याजक वही सडक से हुई के गुजरू वह याजक ने वही आदमी का सडक पर पड़ा हुआ दिखिस जब है वह वह का दिखिस तो वह सडक की दुसरी तरफ जाय के आगे बढ़गा वह ने वह आदमी का पुरी तरह से अंदेखा कर दीने से एके थोड़ी देर बाद एक लेबी वह सडक पर आओ लेबी यहुदियन का एक गोत्र रहा है जोन मंदिर मा याजकन के साहता करते वह लेबी भी अधमारा पड़े आदमी का दिखिस और देख के सडक की दुसरी तरफ से निकर गा वह भी वह आदमी का अंदेखा कर दीने से अगला आदमी जोन वह सडक पर आओ वह समरिया देश का एक आदमी रह सामरी लोग और यहुदी लोग एक दूसरे से नफरत करत फिर भी वह सामरी आदमी ने जबआ सडक पर पर यहुदी आदमी का दिखिस वह मा बहुत तरस खाइस तबहिन वह वह के नेरेगा और वह के घावन मा पट्टी बांद हैस फिर वह सामरी ने वह आदमी का अपने गादहाई पाई डार है और वह का वह सड़क से राहगीरन के रुकें की जगा मा लाई गा जहां पर वह के देख भाल करभ जारी रखेस अगले दिन वह सामरी का अपनी यात्रा का जारी रखें के जरूरत रह वह वह वही राहगीरन के रुकें की जगा के मालिक का कुछ पैसा दीने थ वह वह से कहे या आदमी के देख भाल करे अगर या पैसा के अलावा तो और कुछ और पैसा खर्च हो जाए तो वापिस आओंए पैसा मैं तो रुआ खर्च का भर दई फिर इसुने वह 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 दया दिखाईस इसुने वह से कहे तैंजा और ऐसा ही करे लुका अध्याय 10, 25 से 37 वचन तक से बाइबिल के एकत है